हेलो होटलियर्स, आज के इस video में मैं आपको cutting tools बताने वाला हूँ। जैसा कि आप देख सकते हो दोस्तों, cutting tools तो ये बेसिकली क्या है ना दोस्तों, bakkery का बेसिक्स है, बेसिक्स ऑफ bakkery है दोस्तों, जहाँ पे मैं आपको हर एक चीज़ बता रहा हूँ। जैसे टूल्स क्या क्या यूज़ होते हैं, इक्विपमेंट्स क्या क्या यूज़ होते हैं, हर एक चीज़ मैं आपको इस video में बता रहा हूँ दोस्तों। और इस चैप्टर में मैं आपको हर एक चीज़ बता रहा हूँ। तो उम्मीद करूँ video आपको अच्छा लगे दोस्तों। बिना देर के अपना video शुरू करते हैं। और इसमें सबसे पहले आता है दोस्तों पेस्ट्री ब्लेंडर। तो बेसिकली पेस्ट्री ब्लेंडर क्या होता है, एक हैंड हेल्ड यूटेंसिल्स होता है जिसको कट कट फॉर्म मतलब जो फॉर्म शॉर्टनिंग रहते हैं और बटर रहते हैं ना, इनको स्मॉल पीसेस में कट करने के लिए यूज़ किया जाता है, जहाँ पे फ्लावर को मिक्सिंग किया जाता है। ये पहला स्टेप्स रहता है पेस्ट्री मेकिंग में। बहुत ज़्यादा पेस्ट्री मेकिंग में फर्स्ट स्टेप रहता है जहाँ शॉर्टनिंग हो गया, फिर बटर को स्मॉल पीसेस में कट करके मिक्सिंग किया जाता है फ्लावर में, तो उसके लिए पेस्ट्री ब्लेंडर का यूज़ किया जाता है। अभी सेकेंड आ गया दोस्तों हमारा पेस्ट्री व्हील्स। तो पेस्ट्री व्हील्स क्या है, यूटेंसिल्स रहता है दोस्तों जो जिसको ब्लेड नाइफ रहता है, जो एक यूटेंसिल्स रहता है जिसको ब्लेड नाइफ रहता है, वो किस लिए यूज़ किया जाता है, बोथ मतलब कट करने के लिए और सील करने के लिए। जो एज ऑफ पेस्ट्रीज रहते हैं ना, उनको सील करने के लिए यूज़ किया जाता है। और इसमें क्या लिखा है, they are also use to cut strips of pastry, मतलब इनको यूज़ कहाँ किया जाता है, स्ट्रिप्स ऑफ पेस्ट्री रहते हैं उनको कट करने के लिए यूज़ किया जाता है। जैसे लैटिस टॉप पाई क्रस्ट बनाया जाता है या फिर पीसेस ऑफ डो रहते हैं फॉर टर्नओवर और रेवियोली के लिए यूज़ किया जाता है। जैसे पेस्ट्री व्हील्स में है स्मूथ ब्लेड, पेस्ट्री व्हील्स का ब्लेड बहुत स्मूथ रहता है, जैग्ड रहता है और फ्लूटेड एज ब्लेड रहते हैं दोस्तों। तो ये पेस्ट्री व्हील्स आ गया। अब नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों, तो नेक्स्ट हमारा बिस्किट और डो कटर, डो कटर आ गया दोस्तों। तो ये क्या रहता है, मेटल और प्लास्टिक टूल्स रहते हैं, created to cuts all sorts of shape, जैसे डो का रहता है इंटरेस्टिंग प्रेजेंटेशन के लिए, तो इसके लिए यूज़ किया जाता है। अब बिस्कुट कटर क्या रहता है, इधर प्लेन और फ्लूटेड रहता है। Biscuit cutter will help to produce high rising, जिसका काम क्या रहता है दोस्तों कि high rising biscuits as the biscuits cutter has the sharp edges. उसका बिस्किट कटर का एज कैसा रहता है ना दोस्तों, शार्प एजेस रहता है, प्रोड्यूस अ क्लीन कट, बहुत ही क्लीन कट प्रोड्यूस करता है। कटर्स जो रहता है that have a dull edge will compact the dough and the biscuit will not rise when the baking. तो जो कटर्स रहते हैं ना उसका डल एज रहता है, जो कॉम्पैक्ट डो को कॉम्पैक्ट करता है और बिस्किट का ना ज़्यादा राइज नहीं कर होता है जब उसको बेकिंग करते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट आ गया चॉपिंग बोर्ड। तो चॉपिंग बोर्ड आप सबको पता है जनरली वाइट कलर का होता है। अगर आप फर्स्ट ईयर में हैं तो आपको पता रहना चाहिए चॉपिंग बोर्ड किस लिए यूज़ किया जाता है, जो कि bakkery में यूज़ किया जाता है, जिसमें नाइफ्स आ गया। अभी नाइफ्स तो वेरियस शेप के नाइफ यूज़ किए जाते हैं bakkery में, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों। फर्स्ट आता है वेजिटेबल नाइफ, जो वेजिटेबल नाइफ्स है दोस्तों, वेजिटेबल नाइफ्स हो गया, फिर पेयरिंग नाइफ्स यूज़ किया जाता है पील, कट और चॉप वेजिटेबल्स और फ्रूट के लिए। ब्रेड नाइफ यूज़ किया जाता है जो कि ब्रेड लॉफ रहता है उसको स्लाइसेस करने के लिए। अब नेक्स्ट आता है स्कूपर दोस्तों। तो स्कूपर आप सबको पता है हैंडी टूल रहते हैं, क्लियर बहुत ही चालाकी से इसको डिज़ाइन किया जाता है। Only suited for scooping many types of vegetable and fruits such as tomatoes हो गया, ककम्बर्स हो गया, एवोकाडोज हो गया, मेलोन्स हो गया, इनके लिए स्कूपर्स का यूज़ किया जाता है। ध्यान में देखिएगा। Different size of scoop use for making, यहाँ से आप देख सकते हैं दोस्तों डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्कूप रहते हैं जिसको जो ड्रॉप कुकीज़ हो गया, मिनी मफिन्स हो गया और कप केक्स के लिए यूज़ किया जाते हैं। अब नेक्स्ट आ गया ग्रेटर्स। तो इसको क्यों चीज़ को ग्रेट करने के लिए चॉकलेट और अदर फ्रूट्स आइटम है उनके लिए यूज़ किया जाते हैं। अब नीचे देखते हैं दोस्तों, तो नीचे आ गया हमारा सीजर्स। तो सीजर क्या काम करता है, यहाँ देख सकते हैं यूटेंसिल्स मेड विथ या प्लास्टिक और रबर कोटेड रहता है, हैंडल हैंडल इनका रहता है दोस्तों, which are texture allowing to ease the cutting and gripping, जो कि टेक्सचर को अलाउ करते हैं दोस्तों उस कटिंग और ग्रिपिंग के लिए अच्छे से पकड़ने के लिए। अब नेक्स्ट आता है दोस्तों हमारा कोरर। कोरर क्या है, ब्लेडली रहता है, स्पेशलिटी रहता है, ब्लेडेड स्पेशलिटी नाइफ रहता है फॉर रिमूविंग द कोर्स को रिमूव करने के लिए, सीड्स ऑफ एग प्लांट को रिमूव, मेलन्स हो गया, पोटैटोज हो गया, फिर जुकनी हो गया, उनके लिए कोरर्स का यूज़ किया जाता है। ऑल्सो रेफर कटर और फ्रूट और वेजिटेबल कोरर में भी जो फ्रूट और वेजिटेबल कोरर रहते हैं ना दोस्तों, वो वी शेप के रहते हैं, फॉर्म इनटू हाफ सर्कल के जैसे बने रहते हैं, दैट है स्कूप साइडेड, जिसका स्कूप साइडेड रहता है। अब नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों, यहाँ पे सेकंड लास्ट आ गया हमारा पिलर। पिलर आप सबको पता है किचन टूल रहते हैं, consisting of slotted metal blade, जो स्लॉटेड मेटल ब्लेड रहते हैं उनसे बना हुआ, attach to handle that is use to remove the outer skin.